हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम यहाँ करने जा रहे हैं क्लास दसवीं C B S E N C R T के सामाजिक विज्ञान यानी सोशल साइंस का जो है हम यहाँ पर पेपरों का अध्ययन करेंगे विस्तार पूर्वक। यहाँ पर पेपरों के अंतर्गत जो होगा mcq भी होगा आपके समक्ष, क्वेश्चन आंसर भी होंगे जो बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह रहेगा कि इसमें Hindi इंग्लिश दोनों ही माध्यम में आपको यहाँ पर समझाया जाएगा, जो कि और भी महत्वपूर्ण बन जाता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि यहाँ पर शब्द ही आपको नजर आएंगे जिसको आप लिख के भी समझ सकते हो और एनालाइज भी कर सकते हो। और ये सब तब होगा जब हम ये वीडियो स्टार्ट करेंगे। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात जो मैं हमेशा कहता हूँ, जिसको आपको सोचना भी चाहिए, विचार भी करना चाहिए और इवन अमल भी करना चाहिए, और ये है
कि जब भी वीडियो देखिए पूरा देखिए, क्योंकि अधूरा जानकारी सदैव खतरनाक होता है। साथ में एक इंपॉर्टेंट बात ये भी रहता है, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों लाइक कीजिएगा तो बनाने वाले का मनोबल बढ़ता है, सब्सक्राइब कीजिएगा तो इससे ये होता है कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल जाएगा। और देखिए शेयर का मतलब ये होता है कि आपके थ्रू ना जाने किन बच्चों को हेल्प मिल जाए, ये आप भी नहीं जानोगे, इसलिए जो है आप शेयर ज़रूर करो, ठीक है। व्हाट्सएप स्टेटस पे भी लगाओ। दोस्तों Tripan study centre जो कई मानने में बहुत से बच्चों के लिए हेल्पफुल है, चाहे वो एट्थ क्लास हो, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ हो, चाहे वो एन आई एस बोर्ड के बच्चे हों, ठीक है, चाहे बी ए एम ए के बच्चे हो, सभी क्लासों के लिए कुछ ना कुछ जो है Tripan study centre में उपलब्ध है। तो इसलिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब करके इसको चैनल को जो है सेव कर लो, नहीं तो बाद में अगर रिसर्च करोगे तो शायद आपको ये चैनल प्राप्त ना हो। तो इसलिए सोचना नहीं, विचार नहीं करना है, सब्सक्राइब करके जो है अपने पास सेव करना है। दोस्तों ये तो बात था आपके लिए, लेकिन आप देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है।
तो यहाँ पर जो मैं आपके समक्ष लाया हूँ काफ़ी महत्वपूर्ण है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि Tripan study centre में हर चीज़ जो होगा आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। अब यहाँ पर टेंथ क्लास के जो है सोशल साइंस यानी सामाजिक विज्ञान जो हमारे समक्ष आया है, इसके अंतर अंतर्गत अभी जो हम करने जा रहे हैं वो है mcq। आपको इसी प्रकार से जो है mcq आपको प्राप्त होता रहेगा, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन आंसर रहेंगे, तो ये सिलसिला अब चलता ही रहेगा। तो अभी सब्सक्राइब करके मोबाइल में सेव कीजिए, तभी समय पे जो है नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। हमारा mcq का जो है पहला क्वेश्चन यही आता है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण है एग्जाम व्यू से कि नीचे दिए गए अधिनियम का वर्णन करने वाले सही विकल्प को पहचानें, यानी आपको सही विकल्प को पहचानना है।
यह अधिनियम इंपीरियल लेजिकल काउंसिल द्वारा पारित किया गया था। कौन सा, किसके लिए जो है इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिलिंग द्वारा पारित किया गया था? इसे सरकार को राजनीतिक गतिविधियों को दबाने की शक्ति भी दे दी। किसने दे दी? इसे सरकार को राजनीतिक कैदियों को बिना मुकदमा चलाए हिरासत में रखने का अधिकार भी दे दिया। आखिर कौन अधिनियम पास किया गया, किस प्रकार का अधिनियम था जिसके कारण सारे तीनों के तीनों अधिकार उनको दिए गए? अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन भी चार हैं, उन्हीं में से एक आंसर जो होगा करेक्ट होगा। अब देखिए यहाँ पर विकल्प हमारे समक्ष आया है। पहला तो है रॉयल एक्ट, दूसरा है वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट, भारत सरकार अधिनियम, अंतर्देशीय प्रवास अधिनियम। देखिए यहाँ पर अगर हम भारत सरकार अधिनियम देखें तो भारत सरकार तो ये थी नहीं, क्योंकि इंजीनियर इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिलिंग की बात अगर हम करते हैं तो यहाँ भारत सरकार तो थी नहीं। और दू-, दूसरी बात देखिए अंतर्देशीय उत्वास अधिनियम, तो इसका तो यहाँ सवाल भी नहीं उठ रहा है। अगर हम बात करें वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट की तो इसमें थोड़ी सी बात तो आती है बट इतनी करेक्ट नहीं है जो तीन स्टेटमेंट बता रही है। तो ऑप्शन हमारा सिर्फ ए रह गया। तो देखा जाए तो ये सही है, क्योंकि इससे आप इससे भी पहचान सकते थे कि रॉयल एक्ट के रिगार्डिंग जो है बिना मुकदमा चलाए हिरासत में रखने का सरकार को अधिकार दिया गया था, और ये तीनों स्टेटमेंट सही थे और इसके अंतर्गत सिर्फ रॉयल एक्ट में ही तीनों बातों को कही गई थी, इसलिए ऑप्शन ए जो है रॉयल एक्ट। रॉयल एक्ट जो थी उसमें अधिनियम इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल द्वारा पारित भी किया गया था रॉयल एक्ट, ये बात सही है। इसने सरकार को राजनीतिक गतिविधियों को दबाने की शक्ति भी दी थी, किसने? रॉयल एक्ट ने। और इसे सरकार को राजनीतिक कैदियों के बिना मुकदमा चलाए हिरासत में रखने का भी अधिकार रॉयल एक्ट ने दिया था, इसलिए ऑप्शन ए सही है। ऑप्शन ए पे जो है आप टिक लगाइए। दूसरा क्वेश्चन हमारे समक्ष आया कि भारत में किस स्थान पर जल संरक्षण के लिए ग्यारहवीं शताब्दी के एक कृत्रिम झील है। ग्यारहवीं शताब्दी में कृत्रिम झील है भारत के किस स्थान पर जो है जल संरक्षण के लिए। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन है दिल्ली, भोपाल, मुंबई, कोल्हापुर। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में तो ऐसा हमें देखने को कहीं नहीं मिला है, और कोल्हापुर में देखें तो कोल्हापुर में भी नहीं है। अब मुंबई में भी भारत में जल संरक्षण के लिए ग्यारहवीं शताब्दी में कृत्रिम झील नहीं बनाई गई थी। तो यहाँ पर ऑप्शन सिर्फ एक ही बच गया, भोपाल। तो राइट आंसर आपका है भोपाल बी, यानी दूसरे का आंसर है बी भोपाल, जहाँ पर जो है जल संरक्षण के लिए ग्यारहवीं शताब्दी में एक कृत्रिम झील का निर्माण करवाया गया था।
उसके पश्चात हमारे समक्ष तीसरा क्वेश्चन आता है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है कि नीचे दिए गए डाटा को पढ़े और प्रश्न के उत्तर दें। उत्तर प्रदेश ग्रामीण जनसंख्या की शैक्षिक उपलब्धियाँ ऊपर दिए गए आंकड़ों के अनुसार ग्रामीण जनसंख्या में साक्षरता दर का प्रतिशत सबसे कम किसका है? अब सबसे अधिक जो है साक्षरता दर में सबसे प्रतिशत किसका है? अब देखिए ग्रामीण आबादी की साक्षरता दर देखें तो पुरुषों को छिहत्तर प्रतिशत है, महिला का चौवन, यानी महिला यहाँ पर पिछड़ रही है। दस से चौदह वर्ष आयु के ग्रामीण बच्चों का साक्षरता दर जो है पुरुषों में नब्बे प्रतिशत, महिलाओं में सतासी प्रतिशत। स्कूल जाने वाले दस से चौदह वर्ष के आयु के बच्चों का प्रतिशत जो है पुरुषों में पचासी और महिलाओं में बिरासी। अब यहाँ तो डायरेक्टली हमें दिख रहा है कि महिलाओं की प्रतिशत में हर जगह गिरावट ही देखने को मिला है। चलिए ऑप्शन भी देख लेते हैं। तो यहाँ ऑप्शन में आप देख सकते हो पुरुष, बच्चे, पुरुष, महिलाएँ महिलाएँ। अब देखिए बच्चा, बच्चा में पुरुष भी होता है, महिलाएँ भी होती है, तो बच्चे वाले ऑप्शन तो डायरेक्ट गलत ही है। उसके बाद पुरुष और महिलाएँ दोनों को तो ऐसा हो नहीं सकता कि दोनों की साक्षरता दर सामान्य हो, तो सी भी ऑप्शन गलत हो गई। अब हमारा द्वंद्व जो रह गया है ए और डी में रह गई। तो देखा जाए तो मैं पुरुषों की देखा जाए तो यहाँ पर पुरुष जो पुरुषों में जो है सेवेंटी सिक्स प्रतिशत है और वहीं महिला का फिफ्टी फोर है। पुरुषों में नब्बे प्रतिशत है, महिला में एटी सिक्स है। पुरुषों में पचासी है तो महिला में एटी टू है। तो जर्नल सी बात रह गई यहाँ पर कि महिलाओं की शिक्षा दर जो है बहुत कम है। तो आपका जो ऑप्शन डी है वो सही है। इस क्वेश्चन के लिए डी ऑप्शन सबसे महत्वपूर्ण है और ये हमें एनालाइज करके भी समझ सकते हैं। उसके पश्चात हमारे समक्ष चौथा क्वेश्चन आता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प संभावित उपायों का प्रतिनिधित्व करता है जो बाघों की आबादी और जैव विविधता का उत्पन्न खतरों को कम करने के लिए उठाया जा सकता है। यानी चौथा क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है और यहाँ पर हमारे समक्ष चार जो है रखे गए हैं बातें कि शिकारी पर प्रतिबंध लगाना, उनके आवासों का कानूनी संरक्षण देना और वन्य जीवन को व्यापार पर प्रतिबंध लगाना। देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ बताई गई है, तो होना ही चाहिए। उसके बाद दूसरा ऑप्शन है वन क्षेत्रों में जनता के जाने पर रोक। वन क्षेत्रों में जनता को जाने को रोक लगाना चाहिए कि जनता आजकल बहुत तेज है, वो क्या करती है, वनों क्षेत्र में जाती है, जानवरों को उकसाती है और कई तरह दुर्घटना भी हो जाती है। तो बात यहाँ पर भी कुछ हद तक सही कहा गया है। तीसरी बात देखें तो वन जीवन अभयारण्य एवं राष्ट्रीय उद्यानों की स्थापना, तो इसमें भी कोई गलत रास्ता नहीं है, सही बात बताई गई है। वनों को आरक्षित एवं संरक्षित वनों में परिवर्तन करना, वनों को आरक्षित करना, संरक्षित करना सरकार की प्राथमिकता होनी चाहिए। चलिए ऑप्शन तो हमने तीनों चारों देखा, काफी महत्वपूर्ण है। विकल्प भी हम देख लेते हैं।
अब देखिए विकल्प ये कहता है कि ये कथन ए और दो जो है सही है, यहाँ पर दो तीन चार सही बताया गया है, कथन दो जो है सही है, कथन एक कथन तीन और कथन चार जो है सही है। तो आपको किसी एक कथन को जो है सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर तो हमने सबको जो है विस्तार पूर्वक जाना और काफ़ी महत्व रखा, लेकिन देखा जाए तो वन संरक्षण के अंतर्गत एक बात जो थोड़ी सी कमजोर यहाँ नजर आई वो थी ऑप्शन सेकेंड कि वन क्षेत्रों में जनता के जाने पर रोक। वन क्षेत्रों में जनता जाने पर रोक ये किसी तरह से भाया नहीं, यानी देखा जाए तो दूसरा ऑप्शन जो है यहाँ पर सही नहीं है। अब जब दूसरा ऑप्शन सही नहीं है तो चलिए पहले ए में जो है दूसरा क्वेश्चन है इसका दूसरा तो एलिमिनेट हो गया, पहला ए ऑप्शन तो एलिमिनेट हो गया। बी में देखिए उसमें भी दूसरा बात देखी गई है, दूसरी बात लिखी गई है, दूसरा रखा गया है, तो बी भी एलिमिनेट हो गया और सी तो जो है दूसरी बात को ही सही कह रहा है, तो सी भी यहाँ खत्म हो गया। रह गया डी, डी में दूसरा ऑप्शन कहीं भी नजर नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब है आंसर हो गया डी। कथन एक भी सही है, तीसरा सही है और चौथा सही है, चौथी बात सही है। यानी देखिए हम एलिमिनेशन मेथड लगा के भी आंसर को सोल्यूशन कर सकते हैं, क्योंकि यही बात जो थी बहुत ही अटपटा सा था कि वन क्षेत्रों में जनता के जाने पर रोक लगा देना चाहिए। अब देखिए ये बात इसके अंतर्गत नहीं है, जैसे जनता जाती है तो कई जनता तो ऐसी भी होती है बेवकूफ़ी हरकतें करती है, पेड़ पौधे काटते हैं, जानवरों को शिकार करते हैं, लेकिन जनता की बात कही गई है तो ये थोड़ी सी अटपटी है, इसलिए इसका दूसरा ऑप्शन जो है एलिमिनेट कर दीजिए। जैसे ही मैंने दूसरा ऑप्शन एलिमिनेट किया, तीन के तीन ऑप्शन जो थे एलिमिनेट हो गए और एक ही ऑप्शन आपका करेक्ट आएगा। तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण जो है MCQ करने के लिए जो है रखा गया है और ये हर क्लास बच्चों के लिए महत्वपूर्ण रहता है, कंपटीशन वाले बच्चों भी ऐसे कर सकते हैं। यहाँ पर जो हमारा पांचवा क्वेश्चन आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है कि जब यूरोप के कई देश यूरोपीय संघ बनाने के लिए एक साथ आए तो डैश को इसके मुख्यालय के रूप में चुना गया। यानी जब यूरोप देश जो है एक यूरोपीय संघ बनाने के लिए आए तो कौन किस देश को जो है मुख्य मुख्यालय के रूप में चुना गया? ब्रसेल्स को चुना गया, पेरिस को चुना गया, लंदन को चुना गया, ज्यूरिख को चुना गया। क्वेश्चन यहाँ साफ है, काफ़ी महत्वपूर्ण है कि जब यूरोपीय संघ बनाए गए तो सबसे पहले किसको मुख्यालय चुना गया? आंसर क्लियर है। अब देखिए पेरिस तो था नहीं, लंदन था नहीं, ज्यूरिख था नहीं, तो इसका मतलब ए ही होगा। जो ब्रेसलेस जो था चुना गया था, यानी इसका पांचवें का जो आंसर है ए ब्रेसलेस, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बहुसंख्यकवाद और सत्ता के साझेदारी के बीच सटीक अंतर करता है, यानी अंतर को करने वाली बातों को जो है हमें यहाँ बताना है। पहला आंसर है बहुसंख्यकवाद बहुसंख्यक समुदाय के प्रभुत्व पर जोर देता है, जबकि सत्ता का बंटवारा विभिन्न समूह के बीच सत्ता के बंटवारे पर जोर देता है। देखिए ये बात काफ़ी सटीक और इंपॉर्टेंट बताई गई है।
बहुसंख्यकवाद सर्वसम्मति निर्णय की आवश्यकता पर जोर देती है। बहुसंख्यकवाद सर्व सर्वसम्मति निर्णय की आवश्यकता पर जोर देती है। ये बात काफी इंपॉर्टेंट है, जबकि सत्ता की साझेदारी अल्पसंख्यक समूह के बहिष्कार पर जोर। देखिए सत्ता की साझेदारी कभी इस बात पर तो जोर देती नहीं, क्योंकि ये साफ ही आंसर गलत है कि अल्पसंख्यक समूह के बहिष्कार पर जोर देती है। इसको बी को तो एलिमिनेट ही कर दीजिए, ये कभी नहीं सोचता बहिष्कार करने की बात कही। सी कहता है बहुसंख्यक अल्पसंख्यक हितों की समायोजित करने के पर महत्व देती है। चलो ज्वाइंट करने की बात करती है, जबकि सत्ता की साझेदारी बहुसंख्यक शासन की आवश्यकता पर जोर देती है। यानी देखा जाए सत्ता की साझेदारी बहुसंख्यक शासन की आवश्यकता पर जोर देती है। ये भी बात कहीं खटक रही है मन में। उसका डी देखते हैं, बहुसंख्यकवाद संघर्षों के शांतिपूर्ण समाधान की आवश्यकता पर जोर देता है। शांतिपूर्ण समाधान की आवश्यकता, जबकि सत्ता की साझेदारी बहुमत की इच्छा को थोपने के लिए बल को प्रयोग पर जोर देती। क्या बात ऑप्शन दिया यार, इतनी घटिया ऑप्शन देने की क्या जरूरत थी, कुछ तो मिलता जुलता होना चाहिए था। अब देखिए यहाँ पर बात ही घटिया बोल रहा है कि बहु बहुमत की इच्छा को थोपने के लिए बल का प्रयोग पर जोर देता है। क्या कभी ऐसा हो सकता है? सत्ता साझेदारी में ऐसा थोड़ी होता है। अगर ऐसा होगा तो डायरेक्ट इसको रिजेक्ट कर दी जाएगी। यानी देखा जाए तो यहाँ पर दो तो एलिमिनेट डायरेक्टली हो गए, बी और डी डायरेक्टली एलिमिनेट हो गए। हमारा यहाँ द्वंद्व जो उठ खड़ा हुआ है वो ए और सी पे, लेकिन देखा जाए तो सी भी इतना कुछ अच्छा नहीं बताता, क्योंकि ये भी डाउट क्लियर कर नहीं करता है। बहुसंख्यक शासन की आवश्यकता पर जोर देती है, ये भी बात गलत है। यहाँ ऑप्शन जो हमने पढ़ा भी है ए आंसर सही है, क्योंकि ये बहुसंख्यक बाद बहुसंख्यक समुदाय के प्रभुता पर जोर देती है, जबकि सत्ता का बंटवारा जो है विभिन्न समूहों के बीच सत्ता के बंटवारे पर जोर देती है। यानी देखा जाए तो ए ऑप्शन जो है छठवें क्वेश्चन के लिए सटीक है, इसलिए ए ऑप्शन जो है काफ़ी महत्वपूर्ण और आंसर भी ए है। उसके पश्चात आता है हमारा सेवंथ क्वेश्चन। देखिए दो कथन अभिव्यक्तन और कारण के रूप में चिन्हित है, दिए गए कोड के अनुसार अपना चिन्ह को अंकित करें। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, रीजनिंग के अंतर्गत आ जाता है आपको क्वेश्चन। और यहाँ पर कथन जी ये बोलता है कि लोकतंत्र राजनीति समानता पर आधारित है। चलिए लोकतंत्र राजनीति समानता पर आधारित है, लोकतंत्र में सबको सामान्य अधिकार दी गई, ये बात सत्य है। प्रतिनिधि को चुनने में सभी व्यक्तियों का सामान्य अधिकार, देखिए ये भी बात सही है। यानी यहाँ पर तो लगता है दोनों ही सही है। तो देख लेते हैं किस किस ऑप्शन में ऐसा है। ए और आर दोनों सत्य हैं, पर आर ए का सही स्पष्टीकरण है। चलिए ये तो बात ऑप्शन हम रखते हैं, इंपॉर्टेंट में ही आ गया। दूसरा ए और दोनों सत्य हैं, ये भी बात सही है। आर ए की सही व्याख्या, चलिए हम ए बी तो चलिए एकदम सही बता रहा है, अब ए सही है लेकिन आर गलत है, ये तो हो नहीं सकता क्योंकि दोनों हमने सही बात बोली है। देखा जाए तो डी बताता है कि ए गलत है लेकिन आर सही है। चलिए देखिए हमारा सी और डी एलिमिनेट हो गए हैं, हमारा प्रतिद्वंदी जो हो गए हैं दो में हो गए रह गए हैं, ए और बी में रह गए हैं। लेकिन बात यहाँ पर दोनों सत्य है, पहले स्टेटमेंट में दोनों के सत्य सही है।
ये और दोनों सत्य है, दोनों में यही बात लिखी है, लेकिन बात यहाँ पर सिर्फ यही आया है कि आर ए की सही व्याख्या है। देखिए व्याख्या की बात यहाँ गलत आ रही है, स्पष्टीकरण किया, स्पष्ट किया है, इसलिए ऑप्शन ए सही हो जाएगा। सातवें का देखा जाए तो ए काफ़ी सत्य है कि ए और आर दोनों सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण यानी सही उसने परिभाषित किया है, तो ये हमारा सातवें का जो होगा ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। उसके पश्चात हमारे समक्ष एट्थ क्वेश्चन आता है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन है, राहुल के पास कपास की एक बोरी है लेकिन उसे गेहूं की जरूरत है। देखिए राहुल के पास कपास की एक बोरी है लेकिन उसको गेहूं चाहिए। अनुज के पास गेहूं की एक बोरी है और उसे कपास जरूरी है। इस स्थिति में दोनों अपने माल का आदान प्रदान कर सकेंगे, क्योंकि जनरल सी बात है आदान प्रदान तो होता होगा, ये दोनों की दोनों चीज़ें आवश्यकताएं हैं। आवश्यकताओं के ऐसे संयोग को संभव में अपने माल का आदान प्रदान नहीं कर सकते। निम्न में से कौन सा सबसे अच्छा विकल्प होगा जो वस्तुओं के पारंपरिक आदान प्रदान का वर्णन करता है, वस्तु का आदान प्रदान के समाप्त करता है। देखिए इन चार ऑप्शनों में से आपको एक ऑप्शन ढूंढना है जो यहाँ पर जो है काफ़ी अच्छा इन दोनों का आदान प्रदान को जो परिभाषित करती हूँ। पहला है चाहत का दोहरा संयोग, वस्तुओं से वस्तुओं का आदान प्रदान। चाहत का दोहरा संयोग ये तो नहीं हो सकता। चाहत का दोहरा संयोग वस्तुओं का ऋण, ये देखिए ये भी गलत बिल्कुल बताया गया है, ये तो बिल्कुल ही गलत है। चाहत का दोहरा संयोग वस्तु पर कर्ज, ये भी कहीं हद तक गलत ही है। चाहत का दोहरा संयोग और पैसा, देखिए पैसे की बात आ जाती है तो पैसा से तो हम आदान प्रदान कर, कर सकते हैं। चाहत हमारी है, दोहरा संयोग बना है तो पैसा, यानी देखा जाए तो यहाँ पर एथ का डी ऑप्शन जो है सही मिलेगा, क्योंकि बाकी तीन जो है उस बात पे खरी नहीं उतरे जो हमारे लिए ज़रूरी था। यहाँ पर डी है चाहत का दोहरा संयोग, पैसे, तो पैसा तो चाहिए ही चाहिए, तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है नाइन्थ क्वेश्चन जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, और क्वेश्चन है कि आप एक देश के नागरिक हैं जहां सरकार का लोकतंत्र स्वरूप है। आप यह सुनिश्चित करना चाहते हैं कि आपके देश में सत्ता समझदारकरण की प्रणाली प्रभावी हो और सरकार किसी भी एक शाखा के पास पूर्ण शक्ति न हो, जो होना भी चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा उपाय उस लक्ष्य को सर्वोत्तम रूप से पूरा करेगा? अब यहाँ पर हमारे पास चार ऑप्शन आए हैं जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। पहला है सारी शक्तियां विधायकों के हाथों में ही केंद्रित हो। अब ये ये बात तो बिल्कुल ही गलत है। अगर सारी शक्तियां विधायकों के हाथों में चला जाएगा तो जनरल सी बात है कैसे यह सत्ता साझेदारी हो पाएगी। तो देखा जाए यहाँ पर ये जो है बिल्कुल ही गलत बात बताई गई है, तो ये तो चलो एलिमिनेट हो गया।
सत्ता केंद्र सरकार और राज्य तथा प्रांतों के बीच विभाजित किया गया है और प्रत्येक स्तर का अपना प्रभाव क्षेत्र। चलिए ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट बात बता रही है। अगला देख लेते हैं, विधायी, कार्यकारी और न्याय शक्तियों के बीच शक्ति के अलग अलग किया गया। प्रत्येक शाखाओं की अपनी ज़िम्मेदारी और शक्तियाँ होती। चलिए ये तो बहुत अच्छी बात बताई गई है। डी देखते हैं, सत्ता सरकार के विभिन्न स्तरों जैसे राष्ट्रीय, क्षेत्रीय और स्थानीय सरकारों के बीच साझा किया जाए, प्रत्येक स्तर पर कुछ हद तक स्वामित्व होता ना चाहिए। ये गलत बात है, स्वामित्व की बात कहाँ से की जा सकती है? तो डी भी चलिए एलिमिनेट हो गया, हमारा द्वंद्व रह गया बी और सी में। तो बी और सी में से देखा जाए सत्ता को केंद्र सरकार और राज्य प्रांतों के बीच विभाजित किया जाए। सत्ता को हम केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच विभाजित कर देंगे तो प्रधानमंत्री जी कहाँ जाएँगे फिर? तो ये तो गलत बात बता रही है। तो बी भी हमारा जो हो गया यहाँ पर दोस्तों एलिमिनेटेड हो गया। तो इसका मतलब एक ही ऑप्शन सही है सी, क्योंकि विधायक, कार्यकारी और न्याय शाखाओं के बीच शक्ति को अलग किया गया है और ये बात सत्य है। प्रत्येक शाखा की अपनी ज़िम्मेदारी होनी चाहिए और उनकी शक्तियाँ हैं। तो हमारा नौवें का जो आंसर आ गया सी, जो सही है। ये जो आप चित्र देख रहे होगे, सोच रहे होगे कि चित्र यहाँ पर Tripan study centre क्यों दिखा रहा है, क्योंकि अगला क्वेश्चन हमारे इसी चित्र पे आधारित है। आप देख सकते हो कि किसी देश का ये जो है एक पार्लियामेंट जैसा नजर आ रहा है। हमारा क्वेश्चन भी इसी पे आधारित है और ये एग्जाम भी में ऐसे ही क्वेश्चन ही आपको एग्जाम में आते हैं, इसलिए मैंने कहा कि Tripan study centre आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप लोग सोच में पड़े रहते हो कि चैनल को सब्सक्राइब करें कि ना करें, कहीं पछताना ना पड़ जाए, सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए Tripan study centre बहुत महत्वपूर्ण है। एट्थ से लेकर एम ए तक के बच्चों के लिए यहाँ पर सारे वीडियो उपलब्ध हैं और सभी इंपॉर्टेंट है। मेरा विश्वास है कि इन क्वेश्चनों को अगर आप करके चले जाते हो एग्जाम में, तो दुनिया में कोई भी आपको फेल नहीं कर सकता है, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, पर्याप्त है और एग्जाम व्यू से महत्वपूर्ण है। तो यहाँ क्वेश्चन भी देखिए, चित्र है, ये तो लग रहा है कि यहाँ बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं, तो कोई संसद ही होगा, कोई लोकसभा जैसे ही चित्र बने हुए हैं, क्योंकि इतने लोग तो यहीं पे बैठते हैं। और इसका ऊंचाई भी काफ़ी दिख रही है, ऊपर भी जनता मुझे नजर आ रहा है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या बताया गया है इसके अंतर्गत। इसके अंतर्गत क्वेश्चन पूछा गया है कि नीचे दिए विकल्पों में पेंटिंग को पहचानिए। जो चित्र दिखाया गया है उस चित्र को आपको पहचानना है। ये देखिए, संसद भवन तो हमारा नहीं हो सकता, संसद भवन तो है ही नहीं। डूमा भी ये हो नहीं सकता, रेस्टगार्ड और ये जो है फैक्ट फैक्ट फोर्ट संसद। तो जैसा कि आपको पता ही होगा कि यहाँ पर हमारे चार ऑप्शन हैं, फैक्ट फॉन्ट संसद, रेस्टोगार्ड, ड्यूमा, संसद भवन। चलिए संसद भवन तो यह है नहीं, डी तो एलिमिनेट ऐसे ही हो गया।
डूमा, डूमा तो कहीं तक हद तक नजर भी नहीं आ रहा है। अब हमारा प्रतिद्वंद जो होगा रेस्टगार्ड और फैक्टोफॉल संसद के अंतर्गत, तो यहाँ पर जो है रेस्टगार्ड नहीं है, आंसर ए है फ्रैंकफर्ट संसद। तो आप समझ गए हो जो सब मैं दिखा रहा था चित्र जो है आपको दिख रहा है वो कौन सा संसद है, फ्रैंकफर्ट संसद। अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है काफी महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन ग्यारह है। निम्नलिखित विकल्पों में से उपयुक्त कथनों की पहचान करके वैश्विक अर्थव्यवस्था पर खुले विदेशी व्यापार के प्रभावों का मूल्यांकन करें। तो यहाँ पर का क्वेश्चन साफ है कि वैश्विक अर्थव्यवस्था पर खुले विदेशी व्यापार के प्रभावों का हमने मूल्यांकन करना। देखिए ऑप्शन यहाँ पर है, बाजारों में वस्तुओं की पसंद बढ़ जाती है, दो देशों के निर्माता अपने स्थानों के बीच की दूरी के बावजूद एक दूसरे के खिलाफ प्रतिस्पर्धा कहते हैं, ये भी बात सही है। इस प्रकार विदेशी व्यापार के परिणाम स्वरूप विभिन्न देशों के बाजारों को जोड़ा जाता है या बाजारों का एकीकरण किया जाता है। उत्पादन की गुणवत्ता हमेशा अच्छी होती है। तो ये तो हमारे कुछ बात थे। अब ऑप्शन देखते हैं क्या बताती है। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारे ऑप्शन आ गए हैं। यहाँ कथन एक और दो उपयुक्त है, चलिए दो उपयुक्त है कि देखा जाए। बी कहता है कथन एक, दो और तीन उपयुक्त है। सी कहता है सभी कथन उचित है, देखिए सभी को तो हो नहीं सकती है, तो सी तो हमारा यहीं से गया। डी केवल कथन डी जो है उपयुक्त हो सकते हैं क्योंकि हमने कई आंसर सही देखे थे, तो यहाँ पर डी भी एलिमिनेट हो गया। अब हमारा द्वंद्व जो रह गया किसमें, ये काफ़ी महत्वपूर्ण बन गया है। द्वंद्व रह गया हमारा ए और बी में। तो ए और बी में देखा जाए तो कौन सी बातें सही होगी, क्योंकि देखा जाए तो हमारा यहाँ पर चौथा तो एलिमिनेट हो गई पहले ही, क्योंकि हमने इसको माना ही नहीं। तीसरा देखें तो इस प्रकार विदेशी व्यापार के परिणाम स्वरूप विभिन्न देशों के बाजारों को जोड़ा जाता है। चलिए जोड़ने की बात सही है, या बाजारों का एकीकरण किया जाता है, ये भी बात सही है। इसका मतलब तीसरा भी सही है, दो तो हमारे सही थी, तीसरा भी बात सही दिखाता है, और तीसरा ए ऑप्शन में तो है ही नहीं, यानी ए भी गया, ए चला गया, सी चला गया, डी चला गया, तो रह क्या गया ए। कथन एक, दो और तीन उपयुक्त है, तो हमारा आंसर भी जो है बी है, बी आंसर उपयुक्त है यहाँ पर। उसके पश्चात हमारे समक्ष बारहवां क्वेश्चन आया है, कथन को पूरा करने के लिए सुधार विकल्प चुने, यानी यहाँ पर आपको जो है फिल इन द ब्लैंक्स को भरना है। क्वेश्चन, यदि कोई सरकार अपने नागरिक को निर्णय की प्रक्रिया के जांच करने का अधिकार और साधन प्रदान करता है तो वह डैश है। अब देखिए क्या हो सकता है, एक जवाबदेह सरकार हो सकती है, एक जिम्मेदार सरकार हो सकती है, एक पारदर्शी सरकार हो सकती है, एक स्थिर सरकार हो सकती है। देखिए एक स्थिर सरकार तो हमारे देश में संभव है ही नहीं, क्योंकि यहाँ पर सरकार बदलती रहती है, तो ये तो ऑप्शन गया।
एक पारदर्शी सरकार हो, ये तो बात सही है कुछ हद तक। एक जिम्मेदार सरकार, देखिए सरकार है तो जिम्मेदार तो होगी होगी, तो इस बात को तो हम लेके चल ही नहीं सकते। यानी देखा जाए तो हमारा यहाँ पर बी और डी जो है एलिमिनेट हो गया। हमारे और समक्ष जो आप ऑप्शन रह गया वो ए रह गया और सी रह गया। सरकार को पारदर्शी होना चाहिए, ये बात भी सही है। तो यहाँ पर देखा जाए तो एक जवाबदेह सरकार भी होना चाहिए, तो यहाँ ऑप्शन ये सही होती है, क्योंकि एक जवाबदेह सरकार होनी चाहिए। कोई गलती कर रहे हो, कुछ कर रहे हो तो आपको जवाबदेह होना ही चाहिए। यानी ऑप्शन ए जो है बारहवें का सही आंसर है, ऑप्शन ए एक जवाबदेह सरकार होना चाहिए। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है थर्टीन क्वेश्चन जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर एक कथन दिया गया है कि इस असहयोग आंदोलन को सरकार देने वाली घटनाओं के आधार पर निम्नलिखित कथनों को अनुक्रम क्रम में व्यवस्थित करना है। आपके समक्ष यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चारों को जो है सही क्रम में अरेंजमेंट करना है आपने कि कौन पहले आया, कौन उसके बाद आया, कौन उसके बाद आया। तो पहला जनरल डायर ने जलियांवाला बाग के बाद बंद मैदानों में एकत्र भारी भीड़ पर गोली चलवाई। चलिए ये बात सही थी, असहयोग आंदोलन होने का ये कारण सबसे बड़ी थी। ब्रिटिश सरकार द्वारा दी गई जबरन भर्ती और प्रथम विश्व युद्ध के दौरान लोगों की हुई आर्थिक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। ये बात सही है कि ब्रिटिश सरकार जबरन जो है भर्ती कर रही थी और प्रथम विश्व युद्ध में बहुत नुकसान झेलना पड़ा, ये भी बात सही है। युद्ध को ऑटोमन साम्राज्य के हार के कारण खिलाफत आंदोलन गठन हुआ, ये भी बात सही है। गांधी जी ने रॉयल एक्ट को विरुद्ध प्रथम सत्याग्रह चलाया, ये भी बात सही है। चारों बात यहाँ पर असहयोग आंदोलन के अंतर्गत सही है, लेकिन हमारा क्वेश्चन है कि इनको एक अनुक्रम में हम व्यवस्थित करना है, यानी अनुक्रम क्रम में हमें यानी इसको बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित करनी है। तो पहला ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन भी देख लेते हैं। देखिए हमारा ऑप्शन जो यहाँ पर ए है, चतुर्थ हुआ पहला, गांधी जी ने रॉयल एक्ट के विरुद्ध राष्ट्रवाद सत्याग्रह चलाया। चलिए ये तो कुछ हद तक हमें रास नहीं आ रही है, कैसे हो सकता है, यानी चतुर्थ पहला दिया हुआ है, ये तो होना संभव नहीं है, तो इस बात को तो हम लेकर नहीं चल सकते। पहला द्वितीय, पहला तृतीय या द्वितीय पहला तो देखा ब्रिटिश सरकार दी जबरन भर्ती, तो चलो हो सही बात है, ब्रिटिश सरकार ने भर्ती चलाई तभी जाके सब करनामा हुआ। बी हमारा महत्वपूर्ण ऑप्शन में आ जाता है। सी पहला है, तो पहला जनरल डायर ने जलियांवाला बाग को बंद करके एकत्र भारी भीड़ पर गोली चलाई, ये नहीं हो सकती, सी तो एलिमिनेट हो ही गया। डी है हमारा भी प्रथम है, क्योंकि प्रथम को तो हमने ऑलरेडी रिजेक्ट कर चुके हैं, तो सी और डी जो है हमारा कैंसिल आउट हो गया। हमारा द्वंद्व जो रह गया ए और बी में, लेकिन बी में देखा जाए तो गांधी जी ने रॉयल एक्ट के विरुद्ध राष्ट्रव्यापी सत्याग्रह चलाया। देखिए राष्ट्रव्यापी सत्याग्रह तो चलाया, लेकिन क्यों चलाया?
अब देखिए हमारा ए जो ऑप्शन है वो भी अब यहाँ पर दलदल में फंस गया है, क्योंकि ए जो है नहीं हो सकता। पहले कारण तो हमें पता होना चाहिए ना, तो ऑप्शन तो हमारे समक्ष अब एक ही रह गया है, बी। अब बी देखिए क्या है, हम करते के देखते हैं। बी में जो है हमारा द्वितीय यानी दूसरा दे रखा है, ब्रिटिश सरकार द्वारा जबरन भर्ती और प्रथम विश्व युद्ध के दौरान लोगों को हुई आर्थिक कठिनाई का सामना करना पड़ा। चलिए ये बात इंपॉर्टेंट थी, ये पहला ऑप्शन में आ सकता है। उसका पहला ऑप्शन लिया गया है, इस कारण जो है जनरल डायर ने जलियांवाला बाग के बंद में कत्ल। देखिए जब जबरन भर्ती हो रही थी और प्रथम विश्व युद्ध के कारण आर्थिक प्रभाव था, तो लोग जो है इसके लिए इकट्ठा कहाँ हुए थे, जलियांवाला बाग हत्या का, जलियांवाला बाग में हुए थे, जहाँ पर जनरल डायर ने जो है गोलियां की बौछार चला दी। तो ये बात सही है। अब यहाँ चौथी बात यह थी, गांधी जी ने रॉयल एक्ट के विरुद्ध जो रॉयल एक्ट बनाई गई थी उसके विरुद्ध जो है राष्ट्रव्यापी सत्याग्रह चलाया, ये भी बात सही है। और तीसरा, तुर्की ऑटोमन साम्राज्य के हार के कारण खिलाफत आंदोलन का गठन भी हुआ। तो इसका मतलब है बी सही आंसर है, बी जो है ये सही क्रम बताई गई है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही जाता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है, यदि ट्रांसपोर्टर द्वारा व्यवसाधन उत्पन्न किया जाता है और लॉरी ग्राम क्षेत्रों के शहरी क्षेत्रों में सब्जी, दूध आदि परिवहन करने से इनकार कर देता है, यानी सब्जी उब्जी भेजना जो है शहरों में बंद कर दिया जाता है, तो शहरी क्षेत्रों में भोजन दुर्लभ हो जाएगी, जबकि किसान अपने उत्पाद बेचने में असमर्थ होंगे। बात सही है। ऊपर बताई गई स्थिति के कारण निम्न में कौन सा क्षेत्र सबसे अधिक प्रभावित होगा, यानी कौन सा क्षेत्र प्रभावित होगा। देखिए प्राथमिक भी होगा प्रभावित और माध्यमिक भी होगा, माध्यमिक भी होगा, तृतीयक भी होगा, तो ये तो सारे होंगे, लेकिन ऑप्शन तो बात नहीं खा रहा है। हम तृतीयक मानते हैं तो पहले ऑप्शन में तृतीयक तो है नहीं, और प्रथम मानते हैं तो दूसरे ऑप्शन में प्रथम नहीं है, तो ये तो एलिमिनेट हो गया, दोनों के दोनों हो गए। बात अगर हम डी की बात करें तो तृतीय और प्राथमिक, जब हमने प्राथमिक इसमें देखिए हमने जब द्वितीय को भी हमने इंपॉर्टेंट माना, माध्यमिक भी को भी माना इंपॉर्टेंट, तो यहाँ तो डी में माध्यमिक भी नहीं है, तो इसका मतलब यहाँ ऑप्शन जो होगा सी, तृतीयक, प्राथमिक और माध्यमिक। तो आप एलिमिनेट करके भी समझ सकते हो क्वेश्चनों का आंसर। MCQ करना आसान होता है, लेकिन एलिमिनेट करना भी आपको आना चाहिए कि कौन ऑप्शन रहेगा कौन ऑप्शन नहीं रहेगा। उसके पश्चात हमारे समक्ष है नीचे दिए गए कथन पर विचार करें और सही उत्तर कथन चुनें। देखिए उन्नीसवीं सदी के अंत में पश्चिम जो है मुद्रण तकनीक और यांत्रिक प्रेस का आयात किया गया, क्योंकि पश्चिम शक्तियों ने चीन में अपनी चौकियां स्थापित की। बात सही है। ब्रिटिश एन केंद्र बन गया और नई प्रिंट संस्कृति पश्चिम शैली स्कूलों में पूर्ति हुई। ये भी कथन कहीं हद तक सही है। अब हमें इसमें यह देखना है कि कौन से कथन सही है और कौन सा कथन जो है गलत है। अब देखिए बात तो यहाँ पर दोनों सही कही, लेकिन कुछ हद तक देखा जाए तो यहाँ ऑप्शन है कथन ए सही है और दो गलत है, कथन एक गलत है और दो सही है, दोनों ही गलत है, दोनों ही सही हैं। तो ये दोनों तो सही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर अगर हम एनालाइज करते हैं तो ब्रिजिंग एंड केंद्र बन गए, ब्राजिंग जो है केंद्र बन गया जो कि गलत है। प्रिंट संस्कृति पश्चिमी शैली के स्कूलों की पूर्ति थी, ये भी गलत है, यानी ऑप्शन एक सही है। तो इसका मतलब हुआ ए आंसर सही है कि कथन एक सही है और दूसरा गलत है, यानी ऑप्शन ए यहाँ पर सत्य सिद्ध हुआ। देखिए हमारे समक्ष क्वेश्चन आया है कि एम ने अपने मित्र को उस प्रकार की मिट्टी के बारे में संकेत दिया जो कपास उगाने के लिए उपयुक्त है। आदर्श प्रकार की मिट्टी की पहचान करने में एम द्वारा प्रदान किया गया निम्नलिखित कौन सा सुराग सबसे उपयोगी होगा? यानी यहाँ पर चार सुराग उसने दिए हैं, चार क्लू है, चार क्लू में से एक क्लू जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है और वही क्लू हमें ढूंढना है। और यहाँ क्लू है यह नमी धारण करने अपनी क्षमता के लिए प्रसिद्ध है, ये काफ़ी अच्छा क्लू है। हाइड्रेट होने पर यह पीला हो जाती है, ये भी है। यह अंकुर और भंगरी पिंडों से भरपूर है। यह अच्छी जल निवास वाली डोमेट मिट्टी है। चलिए देखते हैं ऑप्शन। ऑप्शन बता रहा है यहाँ पर सुराग एक सही है, सुराग एक और तीन सही है, सुराग एक और दूसरा सही है, सुराग चौथा सही है। देखिए यह अच्छी जल निकास वाली दोमट मिट्टी है, ये बात तो जमी नहीं, तो यहाँ पर चौथा एलिमिनेट हो गया, चौथा जो है एलिमिनेट हो गया। देखा जाए तो हमारे समक्ष जो है अगला है सुराग एक और दूसरा, दूसरा कहता है हाइड्रेट होने पर पीली हो जाती है, ये भी बात गलत है, यानी दूसरा तो यहाँ गलत ही हुआ, यानी सी और डी तो एलिमिनेट हो गया, प्रतिद्वंद हमारा रह गया, ठीक है, हमारा जो रह गया यहाँ पर तीसरा और पहला में, तो देखा जाए तो तीसरा ये अंकुर और भंगुर पिंडों से भरपूर है, चलिए ये भी एलिमिनेट हो जाता है। तो हमारा आंसर ए सुराग एक सही है कि यह नमी धारण करने वाली क्षमता के लिए प्रसिद्ध, क्योंकि हमें पता है कि कॉटन की फसलें ऐसी ही जगहों पर की जाती है जहाँ पर नमी धारण करने की क्षमता के लिए प्रसिद्ध हो, उसी जगह जो है कॉटन कृषि की जा सकती है। तो यहाँ पर देखा जाए तो ए ऑप्शन सही आंसर है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है सतारवा क्वेश्चन कि रिक्त स्थान को भरने के लिए सही विकल्प चुने। डैश का उदय सीधे तौर पर राजनीतिक दलों के उदय से जुड़ा हुआ है। अब क्या जुड़ा हुआ है राजनीतिक दलों के उदय से, ये क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। अब देखिए मैद्रिक लोकतंत्र, मैद्रिक लोकतंत्र, प्रत्यक्ष लोकतंत्र, प्रतिनिधि लोकतंत्र, संवैधानिक लोकतंत्र। देखिए मैद्रिक लोकतंत्र तो हो नहीं सकती, तो साफ गलत यहाँ पर दर्शाया जा रहा है। प्रत्यक्ष लोकतंत्र भी थोड़ी हद तक सही है, संवैधानिक लोकतंत्र भी सही है, लेकिन देखा जाए तो यहाँ प्रतिनिधि लोकतंत्र काफ़ी हद तक सही करता है। प्रतिनिधि लोकतंत्र का उदय सीधे तौर पर राजनीतिक दलों के उदय से हुआ है, तो हमारा आंसर यहाँ पर सी सही जाता है कि प्रतिनिधि लोकतंत्र जो है करेक्ट आंसर है, तो प्रतिनिधि लोकतंत्र को आप सही कर सकते हो।
उसके पश्चात हमारा क्वेश्चन आता है कि विभिन्न देशों के बीच एकीकरण की प्रक्रिया को डैश कहा जाता है। एकीकरण को हम क्या कहते हैं? निजीकरण कहते हैं, भूमंडलीकरण कहते हैं, उदारीकरण या प्रतियोगिता कहते हैं। क्या कह सकते हो आप? अब क्वेश्चन साफ है ना यहाँ पर, विभिन्न देशों के बीच एकीकरण की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? निजीकरण, उदारीकरण, प्रतियोगिता। देखिए प्रतियोगिता तो डायरेक्ट ही एलिमिनेट हो जाता है, निजीकरण तो प्राइवेटाइजेशन होती है तो उसको तो हम रख ही नहीं सकते। और उदारीकरण मतलब होता है छूट देना, विदेशी देशों के बीच एकीकरण की भावना नहीं करता है। तो इसका मतलब हुआ आंसर बी सही है। आंसर बी है भूमंडलीकरण, ग्लोबलाइजेशन जो होती है विभिन्न देशों के बीच एकीकरण की प्रक्रिया होती है, यानी ग्लोबलाइजेशन के कारण ही हम विश्व के हर क्षेत्रों से जुड़ पाते हैं। तो हमारा ऑप्शन जो है भूमंडलीयकरण काफ़ी महत्वपूर्ण है और यही आंसर सही है, तो बी पे आप टिक कर सकते हो। हमारा अगला क्वेश्चन जो आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है कि सरकार गठन की आवश्यकता तो ध्यान में रखते हुए निम्नलिखित कौन सा कथन सही है। अब देखिए कथन हमारे पास चार है। स्वतंत्र जिम्मेदारी के लिए सरकार बनाना संभव है, स्वतंत्र जिम्मेवारियों के लिए सरकार बनाना संभव है। दूसरा, सरकार का गठन विशेष रूप से राजनीतिक दलों के लिए आरक्षित है। तीसरा है, सरकार का गठन केवल निर्वाचित राजनीतिक दलों तक ही सीमित है। चौथा है, सरकार केवल उन राजनीतिक दलों द्वारा बनाई जा सकती है जो निर्वाचित और जिनके पास बहुमत हो। यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण ऑप्शन है। आप चलिए देखते हैं विकल्प को। तो हमारा यहाँ पर देख सकते हैं विकल्प ये कहता है कि ये कथन एक और दो सही है। कथन बी कहता है कि एक, तीन और दो और तीन सही है। कथन सी कहता है कि तीसरा सही है। कथन डी कहता है केवल कथन चौथा सही है। यहाँ पर तो बहुत सी बातें बता दी गई, लेकिन बात यहाँ पर देखिए स्वतंत्र जिम्मेवारों के लिए सरकार बनाना संभव है। देखिए स्वतंत्र उम्मीदवारों के लिए सरकार बनाना संभव है, ये गलत है, यानी पहला तो एलिमिनेट हो गया, और पहला एलिमिनेट होने के कारण क्या हुआ, ए और बी भी एलिमिनेट हो गया। कि जब हम पहले को गलत साबित कर दिए तो देखिए जो जो ऑप्शन में पहला होगा वो तो अब गया काम से, तो ये तो गया। सरकार का गठन विशेष रूप से राजनीतिक दलों के लिए आरक्षित है, चलिए ये भी गलत है। दूसरा गलत हुआ तो यानी पहला और दूसरा ए और बी तो चलिए गलत था ही और गलत भी है। अब रह गया, क्योंकि इस ऑप्शन में देखिए तीसरा भी मौजूद है। अगर हम बी को गलत कर रहे हैं और ए को गलत कर रहे हैं तो बी में तीसरा भी है, और तीसरा ये कहता है कि सरकार का गठन केवल निर्वाचित राजनीतिक दलों तक ही सीमित है, गलत बात है ये भी। इसका मतलब देखा जाए तो तीनों एलिमिनेट हो गए, ए बी सी तीनों ही एलिमिनेट हो गए। रह गया चौथा, सरकार केवल उन राजनीतिक दलों द्वारा बनाई जा सकती है जो निर्वाचित और जिनके पास बहुमत होता है। ये बात करेक्ट है, सरकार उसी की बनाई जाती है जिसके पास जो है बहुमत होती है और जो निर्वाचित होते हैं। आपको पता है प्रधानमंत्री उसको बनाए जाते हैं जो कि निर्वाचित सभी में से जितने भी बहुमत प्राप्त करने वाले दल में से एक व्यक्ति को बनाया जाता है। तो यहाँ कथन जो है चौथा सही है, कि सरकार केवल उन राजनीतिक दलों द्वारा बनाई जा सकती है जो निर्वाचित हो और जिनके पास पूरी बहुमत हो, उस वही सरकार बना सकते हैं। यानी चौथा ऑप्शन आपका यहाँ पर सही गया। उसके पश्चात हमारा बीसवां जो MCQ है, जो कि लास्ट है, अंतिम है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। उसके बाद हमारा क्वेश्चन आंसर की सिलसिला चलेगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रख लें, क्योंकि तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। देखिए बीसवां क्वेश्चन ये है कि मिस एम ने अपने स्वयं को व्यवसाय के लिए ऋण लेने के लिए पास के एक बैंक से संपर्क किया। साथ ही एक स्वयं सहायता समूह जो उसके गांव में चल रहा है, बैंक ने उसको ऋण आवेदन को अस्वीकार कर यानी ऋण देने से मना कर दिया, जबकि स्वयं सहायता समूह ने उसे समर्थन देना स्वीकार कर लिया। आखिर यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट बात आ गई है कि ऋण उपलब्ध कराना निम्नलिखित में कौन सा दस्तावेज बैंक को आवश्यक है, यानी कौन से दस्तावेज जो है मिस एम ने लेके नहीं गई, लेकिन स्वयं सहायता समूह को अपने व्यवसाय के लिए मिस एम को ऋण आवेदन की मंजूरी के लिए आवश्यकता नहीं थी। अच्छा, कौन सा दस्तावेज है जो यहाँ पर देखा जाए तो स्वयं सहायता समूह के लिए ज़रूरत नहीं है, लेकिन वो बैंक के लिए ज़रूरी है। क्या ऋण हेतु आवेदन पत्र आवेदन, ये तो नहीं हो सकता कि ऋण हेतु आवेदन, क्योंकि ऋण हेतु आवेदन दोनों के लिए को चाहिए, तो दोनों में से देखिए दोनों के पास रखा था, यानी दोनों को ही मंजूरी देना चाहिए ना, लेकिन यहाँ पर बैंक तो दिया नहीं, तो ऋण हेतु आवेदन तो हो नहीं सकता। उसके बाद देखा जाए व्यवसाय पत्र, तो व्यवसाय पत्र दोनों को ही चाहिए, क्योंकि दोनों ही आप जाइए, जब भी बैंक में जाइएगा तो आपको व्यवसाय भी पूछा जाता है कि आप कौन से कार्य करते हो, तो व्यवसाय पत्र दोनों को चाहिए। उसके बाद है संपार्श्विक पर दस्तावेज। देखिए ये कुछ हद तक बात यहाँ पर खटक रही है। उसके बाद हम डी देख लेते हैं ऑप्शन, वचन पत्र मांगे और वितरण पत्र ली। देखिए ये तो दोनों के लिए ज़रूरी है, तो इसका मतलब है कि ये तीनों तो उनके पास थी, लेकिन एक पत्र जो था संपार्श्विक पर दस्तावेज, संपार्श्विक पर दस्तावेज वो मिस एम के पास नहीं थी, जिसके कारण जो है सरकार ने यानी एक बैंक ने उनको ऋण देने से मना कर दिया। लेकिन संपार्श्विक पर दस्तावेज जो है स्वयं सहायता समूह के लिए ज़रूरत नहीं पड़ती है, उसके बिना भी वो उसको हेल्प कर सकती है, लेकिन बैंक को ये इम्पोर्टेंट दस्तावेज लगता है, इसलिए बैंक जो है ये दस्तावेज मांगेगा ही मांगेगा। तो हमारा आंसर जो हो गया सी, संपार्श्विक पर दस्तावेज, ये काफ़ी महत्वपूर्ण था और इसी कारण जो है मिस एम को जो है बैंक ने ऋण नहीं दिया। तो ये सी ऑप्शन सही गया, काफ़ी महत्वपूर्ण है। और चाहते हो कि इसी तरह से क्वेश्चन और भी आपको मिलता रहे MCQ, तो मोबाइल को जितना हो सके इस मोबाइल से दूसरे बच्चों को शेयर कीजिए, क्योंकि शेयर ही दूसरे बच्चों का केयर है। और Tripan study centre यही चाहता है कि ये वीडियो हर एक बच्चे तक पहुँचे और सही ज्ञान का उनको एनालाइज कर सके। और ये सिलसिला आपको कंटिन्यू चलता ही रहेगा। कहते हैं जितने MCQ मैं डालूँ अगर उतना कर लेते हो तो आपका जो है सोशल साइंस का पेपर बहुत ही अच्छा जाने वाला है, क्योंकि मैं आपको लिए सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही आपके समक्ष रखूँगा। और ये इस तब मिलेगा जब आप शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण है। शेयर तो इसलिए ज़रूरी है कि Tripan study centre का हर एक बच्चे तक पहुंचना लक्ष्य है और वो आपके थ्रू ही हो सकता है, क्योंकि आपके पास ही व्हाट्सएप ग्रुप होते हैं तो वहाँ पर ये वीडियो डाल सकती हो। ठीक है, पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है और चाहते हो कि और वीडियो आपको इसी प्रकार प्राप्त होता रहे, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब कीजिएगा तभी जो है चैनल का नोटिफिकेशन मिलेगा और तभी जो है वीडियो से आप समझ सकोगी। और आपको तो पता ही है कि Tripan study centre eighth से लेकर एम ए तक बच्चों के लिए महत्वपूर्ण चैनल है। तो सोचिए नहीं, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करके जो है इस चैनल को अपने मोबाइल में सेव कीजिए।